अस्सलाम वालेकुम। MTH601 के लेक्चर 30 transportation Models के बारे में आज हम बात करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जज़ाकल्लाह खैर। जी, तो अब तक हमने Linear Programming को स्टडी किया, हमने Linear Programming के प्रॉब्लम्स को फॉर्मुलेट किया, उसके बाद हमने उनको by simplex method solve out किया और जहाँ पे सिंप्लेक्स मेथड यूज़फुल नहीं था वहाँ पे हमने बिग एम टेक्निक्स और टू फेज मेथड्स को यूज़ करते हुए फीजिबल सोल्यूशन निकाला। फिर उसके बाद हमने वेरिएंट्स भी पढ़े सिंप्लेक्स मेथड के। आज हम बात करेंगे transportation Models की। Linear Programming की कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जो इतनी ब्रॉडली फॉर्मुलेटेड होती हैं कि उन पे हमारा सिंप्लेक्स मेथड काम नहीं कर सकता, क्योंकि simplex method is a simple way to solve out the linear programming problem. और जहाँ पे बहुत वाइड आपके पास कॉन्सेप्ट आ जाएगा वहाँ पे सिंप्लेक्स मेथड यूज़ करना जो है वो हमारे लिए बेकार होगा। तो आज हम देखेंगे कि कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो ब्रॉडली फॉर्मुलेटेड हैं और जिन पे सिंप्लेक्स मेथड काम नहीं कर रहा और उसके लिए हमने क्या तरीक़ाकार इस्तेमाल करना है। तो इसमें कुछ ऐसी स्पेसिफिक टाइप्स हैं एलपी प्रॉब्लम्स की जो नहीं होती सिंप्लेक्स मेथड से, जिसमें आपके transportation Models आ जाते हैं, ट्रांसशिपमेंट मॉडल्स आ जाती हैं एंड असाइनमेंट मॉडल्स आ जाते हैं। Transportation Models आपके क्या हैं, जैसे कि ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। आ, मैंने एक डायग्राम ड्रॉ की है कि आपकी कुछ फैक्ट्रीज हैं जो कोई चीज़ प्रोड्यूस कर रही हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फैक्ट्रीज ए एंड बी जो हैं, यानी ये आपका इनिशियल पॉइंट है जहाँ से आपकी चीज़ प्रोड्यूस होके, प्रोडक्शन होके आगे जा रही है। तो जो आपका इनिशियल पॉइंट है जहाँ पे प्रोडक्शन हो रही है उनको हम बोलते हैं ओरिजिन्स और सोर्सेस। आप इसको ओरिजिन भी कह सकते हैं और सोर्सेस भी कह सकते हैं। अब ये फैक्ट्रीज ने ये चीज़ें प्रोड्यूस की और उसके बाद ये चीज़ें जो हैं ये आगे किसी जगह पे गई, वेयर हाउस हो जाए या आउटलेट हो जाए, कोई भी जगह हो जाए, उसको हम बोलते हैं डेस्टिनेशंस और सिंक्स। इधर आप देख सकते हैं हमारे पास फैक्ट्री ए जो है, ओरिजिन ए जो है वो दो डेस्टिनेशंस पे ट्रांसपोर्ट कर रही है अपनी चीज़ों को, वन और टू पे। सिमिलरली फैक्ट्री बी या ओरिजिन बी जो है वो दो वेयर हाउसेज या दो डेस्टिनेशंस पे ट्रांसपोर्ट कर रही है चीज़ों को, थ्री और फोर। तो ये जो आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है एक फैक्ट्री से एक वेयर हाउस तक जाने के लिए, एक्चुअली हमने transportation model बना के उस कॉस्ट को मिनिमाइज करना है ताकि हमारा प्रॉफिट जो है वो मैक्सिमम हो जाए, यानी इस एलपी प्रॉब्लम को हम ऑप्टिमाइज करेंगे।
तो ये आपके पास transportation Models होते हैं जिसके बारे में हमने आज मेजरली बात करनी है। बाकी कुछ और प्रॉब्लम्स भी हैं जो सिंप्लेक्स मेथड से सॉल्व आउट नहीं की जा सकती, जैसे कि आपकी ट्रांसशिपमेंट प्रॉब्लम्स हैं। ट्रांसशिपमेंट जो मॉडल्स हैं उसमें और ट्रांस जो आपकी transportation Models हैं इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है। transportation model आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है फैक्ट्री से लेके यानी ओरिजिन से लेके एक डेस्टिनेशन तक। वो डेस्टिनेशन आपका फैक्ट्री आउटलेट भी हो सकता है जहाँ पे आपने उसको डिस्प्ले कर दिया है और सेल के लिए चीज़ें रेडी हो गई हैं। वो आपका वेयर हाउस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ट्रांसशिपमेंट मॉडल जो है उसमें आपकी डेस्टिनेशन और आपके ओरिजिन के दरमियान एक स्टॉप पॉइंट भी होता है, यानी उसने वहाँ पे रुकना है, ब्रेक लेनी है और फिर आगे चलना है वहाँ से। तो उस किस्म के मॉडल्स जो होते हैं उनको हम ट्रांसशिपमेंट मॉडल्स बोलते हैं। मसलन आपकी फैक्ट्री ने एक चीज़ प्रोड्यूस की और उसके बाद उसे जाना है शॉप या मॉल के ऊपर, तो उससे पहले वो वेयर हाउसेज में जाएगा और उससे आगे फिर वो मॉल्स में या डिफरेंट शॉप्स में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो ये आपके पास उसका डेस्टिनेशन जो है वो मॉल्स या शॉप्स थे, लेकिन दरमियान में उसको वेयर हाउस पे रुकना पड़ा आगे उसकी डिस्ट्रीब्यूशन होने के लिए। तो इसमें आपका बीच में एक स्टॉप ओवर आ गया ओरिजिन और आपके डेस्टिनेशन के दरमियान। तो इस किस्म के जो मॉडल्स होते हैं उनको हम ट्रांसशिपमेंट मॉडल्स कहते हैं। और तीसरी चीज़ असाइनमेंट मॉडल्स है। असाइनमेंट मॉडल्स बेसिकली ये होते हैं कि जो भी काम या जॉब की जा रही है उसमें हर पर्सन को एक जॉब असाइन की गई है, यानी हम ये अज्यूम करते हैं कि जितने हमारे पास नंबर ऑफ पर्सन्स या एजेंट्स हैं उतने ही नंबर ऑफ टास्क्स हैं, यानी हर बंदे ने एक काम, एक बंदे ने एक काम करना है, यानी इनके दरमियान वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस है। तो मेजरली चूंकि हमने transportation Models को डील करना है इसलिए ये मैंने आपको ट्रांसशिपमेंट और असाइनमेंट का एक छोटा सा ओवरव्यू दिया है, लेकिन जो बात हमने करनी है आज वो हमने transportation Models के ऊपर करनी है। I hope कि आपको पता लग गया होगा सोर्सेज क्या हैं, सिंक्स क्या हैं, ये आपके एमसीक्यूज के हवाले से इंफॉर्मेशन जो है इंपॉर्टेंट है कि डेस्टिनेशंस जो हैं उनको हम आ, क्या बोलते हैं और ओरिजिन्स को क्या बोलते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि transportation model जो है उसको हमने टेबल की फॉर्म में कैसे करना है और फिर उसकी Linear Programming Problem को कैसे फॉर्मुलेट करना है। तो उन्होंने आपको यहाँ पे एक प्रॉब्लम दी हुई है। उन्होंने कहा जी एम फैक्ट्रीज हैं जो एन वेयर हाउसेस को सप्लाई कर रही हैं अपना प्रोडक्ट। अब हमें ये पता है कि फैक्ट्रीज जो होती हैं वो हमारे ओरिजिन्स होते हैं और डेस्टिनेशंस जो होती हैं वो हमारे वेयर हाउसेज हैं। टेबल वन के अंदर आप देख सकते हैं ओरिजिन्स यानी फैक्ट्रीज जो हैं वो आप उस फर्स्ट कॉलम में देखिए वन से लेके एम तक हैं। सिमिलरली आपकी डेस्टिनेशंस यानी वेयर हाउसेज वन से लेके एन तक दिए हुए थे, तो आप डेस्टिनेशंस के नीचे वाली रो देख सकते हैं वन से लेकर एन तक शो हो रही है। अब इस टेबल के अंदर हम कॉस्ट शो करेंगे कि आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या है फैक्ट्री से वेयर हाउस तक जाने के लिए। तो जब फैक्ट्री वन से वेयर हाउस वन पे जाएगा आपका मटेरियल, तो आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ये देखिए शो हो रही है सी वन वन। सिमिलरली जब फैक्ट्री वन से आपके वेयर हाउस टू पे जाती है चीज़, तो उसके लिए जो कॉस्ट है वो सी वन टू से शो हो रही है, एंड सो ऑन। अब इस टेबल के अंदर आपका एन वाला कॉलम जो है वो आपका शो कर रहा है ए को, और ए क्या चीज़ है? ए आपके पास वो यूनिट है जो फैक्ट्री प्रोड्यूस कर रही है, यानी जो सप्लाई कर रही है। लास्ट कॉलम आप देखिए, चूंकि एम फैक्ट्रीज हैं तो वो एम यूनिट्स प्रोड्यूस करेंगी, A one, A two up to A M. ये आपका लास्ट कॉलम है इस टेबल का। ये एक्चुअली ए वन और से लेके ए एम तक ये आपकी सप्लाई है, ये आपके वो यूनिट्स हैं जो फैक्ट्रीज प्रोड्यूस कर रही हैं। और उसके बाद अगली इंफॉर्मेशन जो उसने हमें दी हुई है वो उसने ये दिया हुआ है कि जी रिक्वायरमेंट जो है वो बी यूनिट्स में होगी। रिक्वायरमेंट का मतलब आपकी डिमांड जो है, तो आप इस टेबल की लास्ट रो देख सकते हैं। रिक्वायरमेंट जो है वो चूंकि बी वन में होगी और चूंकि रिक्वायरमेंट वेयर हाउसेस देंगे, जितने वेयर हाउसेस हैं उतनी ही रिक्वायरमेंट होगी, हर वेयर हाउस अपनी रिक्वायरमेंट देगा, तो बी को हम इन टर्म्स ऑफ एन लिखेंगे क्योंकि हमारे पास वेयर हाउसेस एन थे। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि चूंकि फैक्ट्रीज एम थी तो डिमांड एम तक लिखी जाएगी, A one, A two up to A M, और चूंकि वेयर हाउसेज एन थे तो जो आपकी सॉरी सप्लाई आपकी ए कॉलम में ए वन से लेके एम तक लिखी जाएगी, और जो आपकी डिमांड है वो चूंकि एन वेयर हाउसेस थे तो वो बी की फॉर्म में बी वन से लेके बी एन तक लिखी जाएगी। ये हमने एक टॉप टेबल सा फॉर्मुलेट कर लिया transportation model के लिए उनकी कॉस्ट के हवाले से कि कॉस्ट क्या पड़ेगी हमें एक फैक्ट्री से एक ओरिजिन से एक डेस्टिनेशन तक जाने के लिए। अब इसी टेबल को हम एक और तरीके से भी शो करेंगे जिसमें कॉस्ट की जगह पे हम ये बताएंगे कि कितना अमाउंट ट्रांसफ़र हो रहा है, यानी कितनी चीज़ें एक जो आपकी सोर्स है या ओरिजिन है वहाँ से आपकी डेस्टिनेशन तक जा रही हैं। आप टेबल टू पे देख सकते हैं, this is the same table, सिर्फ इसमें कॉस्ट्स की जगह से आपके पास x one one, x one two की टर्म्स में चीज़ें दी हुई हैं और एक्स वो अमाउंट है जो एक फैक्ट्री से एक डेस्टिनेशन पर जा रहा है। तो हमने दो टेबल्स को बनाया है जिसमें टेबल वन में हमने कॉस्ट बताई हैं और टेबल टू में हमने उसका अमाउंट बताया है जो एक फैक्ट्री एक वेयर हाउस को सप्लाई कर रही है। अब इन दो टेबल्स को देखते हुए हमने आगे transportation model को Linear Programming Problem की फॉर्म में लिखना है। और जब आप एलपी की फॉर्म में लिखते हैं तो आपको पता है आपके पास एक जेड फंक्शन होता है जिसको हमने मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना होता है, और चूंकि हम यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो हम ऑब्वियसली इसको मिनिमाइज करेंगे ताकि हमारी कॉस्ट कम से कम हो प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए।
तो जब आप इसको Z की फॉर्म में लिखेंगे तो आप ऑब्वियसली उसमें आपकी कॉस्ट भी शामिल होगी, और पर यूनिट कॉस्ट का मतलब क्या होगा कि जितने यूनिट्स हैं और जितनी इनकी उनकी कॉस्ट है उनको आपस में आप मल्टीप्लाई करेंगे। तो Z is equal to C one one X one one plus C one two X one two and up to so on C M N and X M N, यानी पर यूनिट कॉस्ट का मतलब जितने यूनिट्स प्रोड्यूस हुए और जितनी पर यूनिट कॉस्ट थी उनको आपने मल्टीप्लाई किया और आपने एक Z फंक्शन जो है एलपी प्रॉब्लम को जनरेट करने के लिए बना लिया। अब आपने इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगानी है। रोज रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो आपने कैसे लगानी है, इसी टेबल टेबल टू को हम यूज करेंगे। फर्स्ट रो को देखिए और उसको लिख लीजिए, ये आपकी रो रिस्ट्रिक्शंस बन जाएंगी X one one plus X one two plus X one N is equal to A one. I hope it's clear. और सिमिलरली जब आपने कॉलम रिस्ट्रिक्शंस लगानी है तो आप फर्स्ट कॉलम को देखेंगे, X one one plus X two one up to so on plus X M one is equal to B one. अब इसमें एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि वो ये कह रहे हैं कि जी आपका ये जो आप टेबल टू पे आप ज़रा आइए और टेबल टू को देखिए। टेबल टू में जहाँ पे आपके पास ये ए वन वाला कॉलम और बी वन वाली रो थी, उसके एंड पे एक्सट्रीम राइट कॉर्नर पे आप एक बॉक्स देख रहे हैं जो खाली है। ये बॉक्स एक्चुअली आपका फीजिबल या ऑप्टिमल सोल्यूशन रिप्रेजेंट करेगा और आपका फीजिबल या ऑप्टिमल सोल्यूशन हमेशा तब आएगा जब क्लियरली आपके पास ए वन वाले कॉलम का सम और बी वन वाली रो का सम मैच करेगा। आप इस बॉक्स के अंदर उसको तभी लिख सकते हैं ना जब आप ए वन वाले कॉलम को ऐड करें तो आपका रिजल्ट आए और जब बी वन वाली रो को आप ऐड करें तो उसका रिजल्ट आए तो वो सेम हो, क्योंकि ये बॉक्स आपके ए वन के कॉलम को भी सम को भी रिप्रेजेंट कर रहा है और आपकी बी वन रो के सम को भी रिप्रेजेंट कर रहा है। और अगर आपके पास इन दोनों का सेम नहीं आता, यानी कॉलम को जब आप ऐड करते हैं उसका रिजल्ट और जब आप रो को ऐड करते हैं उसका रिजल्ट डिफर कर रहा है, तो फिर आपका सोल्यूशन फीजिबल नहीं है। उसको फीजिबल बनाने के लिए आपको इसमें कुछ डमी चीजें ऐड करनी पड़ेंगी, उसको हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम फिलहाल इसको देख रहे हैं कि हमने एलपी प्रॉब्लम में इसको फॉर्मुलेट कैसे करना है। अब इसी के अंदर हमने उस पर रो रिस्ट्रिक्शंस भी लगा ली, कॉलम रिस्ट्रिक्शंस भी लगा ली, और उसके बाद वही चीज़ जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन की है कि फिजिबल सोल्यूशन तब होगा जब A one plus A two up to A M equal होगा B one plus B two plus B M. इधर इन अदर वर्ड्स आप इसको ये भी लिख सकते हैं कि जब ए आई कॉलम का सम समेशन जो है वो इक्वल होगी बी आई रो के सम के। तो यहाँ तक हमने इसको किया कि जी हमने एक ट्रांसपोर्टेशन जो मॉडल है उसको फॉर्मुलेट किया टेबल की फॉर्म में और फिर उसको हमने लीनियर प्रोग्रामिंग की फॉर्म में शो कर दिया। लीनियर प्रोग्रामिंग में आपके पास रिस्ट्रिक्शंस या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं और आपके पास एक जेड का फंक्शन होता है। अब हम इसको फॉर्मुलेट करेंगे। फॉर्मुलेट का मतलब कि इसको टेबल की फॉर्म में सेटिंग करेंगे इसकी, ताकि आगे उस पर हम फर्दर कोई प्रोसीजर लगा के एक फीजिबल सोल्यूशन जो है उसको फाइंड आउट कर सकें।
अ, ये आपके हैंडआउट्स में, अ, 5.3 टॉपिक है Formulations of a transportation model। इसमें आपको बताया गया है कि जी एक कंपनी है जिसके तीन प्लांट्स हैं, तीन जगह पे उसके प्लांट्स हैं, वहाँ पे चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं। जो आपका प्लांट वन है वो जो चीज़ें प्रोड्यूस कर रहा है, यानी जो उसकी सप्लाई है वो 40 है, प्लांट टू से 70 चीज़ें सप्लाई हो रही हैं और प्लांट थ्री से 90 चीज़ें। तो ये जो आपका पहला टेबल हमें गिवन है इसके अंदर ये आपको सप्लाई बता रहा है कि आपकी जो प्लांट्स हैं फैक्ट्री के तीन मुख्तलिफ जगहों पे उनकी सप्लाई क्या है। इससे नेक्स्ट पे अब हमने डिमांड के लिए हमें एक टेबल दिया हुआ है। अब वो कह रहे हैं कि जी प्लांट्स जो थे हमारे पास वो हमारी, अ, सोर्सेस थे जहाँ से चीज़ें सप्लाई हो रही हैं, ठीक है, फैक्ट्रीज थी, और डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स जो हैं ये हमारे वेयर हाउसेज हैं, यानी जो हमारी डेस्टिनेशंस हैं जहाँ पे चीज़ें आनी हैं। अब उसके डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स जो हैं वो पांच हैं, यानी तीन फैक्ट्रीज से पांच जगहों पे चीज़ें सप्लाई हो रही हैं। और इन डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स की डिमांड्स क्या हैं हमारे पास? पहले डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर ने 30 डिमांड किया है, सेकंड ने 40 डिमांड किया है, थर्ड ने 60, फोर्थ ने 40 और फिफ्थ ने 60। यानी कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि पहला टेबल जो है वो आपको सप्लाई दे रहा है कि सप्लाई क्या हो रही है फैक्ट्री से, और दूसरा टेबल जो है वो आपको डिमांड दे रहा है कि जो डेस्टिनेशंस हैं, जो वेयर हाउसेज हैं, उनकी डिमांड क्या है। अब तीसरे टेबल में उन्होंने हमें इन दोनों चीज़ों को इकट्ठा करके दे दिया। उन्होंने हमें प्लांट्स दे दिए हॉरिजॉन्टली, सॉरी इसको वर्टिकली उन्होंने आपको प्लांट्स दे दिए हैं, यानी पहला कॉलम आप देख लें वन टू थ्री, और उसके बाद आपको पहली रो देख लें तो वो आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स हैं, और इस डेटा को उन्होंने इकट्ठा करके आपको एक ये तीसरा टेबल बना कर दे दिया। ये हमने खुद नहीं बनाना, ये उन्होंने हमें बना के दिया है। अब आगे से हमने इसको फॉर्मुलेट करना है। इसको फॉर्मुलेट हमने कैसे करना है, आइए देखिए। ये मैंने एक टेबल बनाया है, आप इसको देख लीजिए। सबसे पहले आपने उसी टेबल को जो ऊपर दिया हुआ था उसमें वन टू थ्री प्लांट्स लिख दिए और ये पूरा टेबल आपने इसी तरह कर दिया। अब आपने इसके अंदर ऐड करना है सप्लाई और डिमांड। अभी हमने पढ़ा था कि जो फर्स्ट टेबल हमें दिया हुआ था वो सप्लाई थी हमारे पास, तो प्लांट वन के आगे उस रो के एंड पे आप उसकी सप्लाई लिखेंगे। आप देख सकते हैं फर्स्ट टेबल में प्लांट वन की सप्लाई थी फोर्टी और वो फोर्टी आ गया यहाँ पर। इसी तरह प्लांट टू की सप्लाई सेवेंटी थ्री, तो इसमें सेकंड रो के एंड पे आप देख सकते हैं सेवेंटी लिखा हुआ है सप्लाई के नीचे। सिमिलरली प्लांट थ्री की सप्लाई नाइन्टी थ्री, तो अब आप प्लांट थ्री के कॉरेस्पॉन्डिंग एंड पे देखिए नाइन्टी लिखा हुआ है। ये आपने सप्लाईज ऐड कर ली। अब सेकंड जो टेबल था वो हमें डिमांड्स दे रहा था। सिमिलरली आप डिमांड्स एंटर कर दीजिए। आपका फर्स्ट डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर जो है वो थर्टी डिमांड करता है, आप देख सकते हैं फर्स्ट कॉलम के एंड पे थर्टी लिखा हुआ है। आपका सेकंड डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर फोर्टी डिमांड करता है, आप देख सकते हैं सेकंड कॉलम के नीचे फोर्टी लिखा हुआ है। अब आपने ये बना लिया।
अब फीजिबल सोल्यूशन के लिए हमने ये देखा था कि जी ये जो सप्लाई का कॉलम है इसका सम और डिमांड के कॉलम का सम इक्वल होना चाहिए, लेकिन ये देखिए मैंने इसको सम किया है तो मेरे पास तो डिमांड 230 बन रही है और सप्लाई 200 है। इट मीन्स कि ये फीजिबल सोल्यूशन तो नहीं आया हमारे पास। हमने तो ये पढ़ा है कि वो समेशन ए आई जो है वो समेशन बी जे के इक्वल होना चाहिए तो हमारे पास फीजिबल सोल्यूशन आता है। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे कि डिमांड और सप्लाई में से ग्रेटर कौन सा है। आप इस एग्जांपल में देख सकते हैं डिमांड हमारे पास 230 आई थी और सप्लाई 200 थी। इट मीन्स कि डिमांड ज़्यादा है। अगर आपकी डिमांड सप्लाई से ज़्यादा हो <clears throat> तो आपको एक डमी रो ऐड करवानी पड़ेगी। अब अपने हैंडआउट्स पे चलते हैं। ये देखिए, ये नंबर फोर्थ जो है, फर्स्ट कॉलम में नंबर फोर के आगे आप देख सकते हैं एक डमी रो ऐड करवाई गई है। डमी का मतलब कि उसकी टेबल की वैल्यू सब जीरो होंगी क्योंकि वो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करती, हमने उसको इंट्रोड्यूस करवाया है। लेकिन इस डमी रो के एंड पे आप सप्लाई के कॉलम में 30 देख सकते हैं। ये 30 यहाँ क्यों है? क्योंकि हमारा, हमने देखा था डिमांड और सप्लाई का डिफरेंस 30 आ रहा था। उन दोनों को सेम करने के लिए हमने ये एक डमी रो इंट्रोड्यूस करवाई है और उसकी सप्लाई हमने 30 अज्यूम की है ताकि ये एंड वाली जो 230 वैल्यू है ये दोनों की सेम आ जाए। तो आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। और अगर ऐसा होता कि हमारी डिमांड लेस देन होती सप्लाई से, यानी सप्लाई ज़्यादा आ रही होती और डिमांड कम होती, तो डिमांड को उसके बराबर लाने के लिए हमें एक डमी कॉलम इंट्रोड्यूस करवाना पड़ता और जितनी कमी आ रही थी वो हम उस कॉलम के अंदर शो करते ताकि हमारा ये जो एंड वाला बॉक्स है, एक्सट्रीम राइट कॉर्नर जो है नीचे वाला, ये सेम आ जाए। तो ये चीज़ अपनी दिमाग में बड़ी क्लैरिटी के साथ आप लोगों ने बिठा लेनी है एमसीक्यूज़ के हवाले से भी कि अगर आपकी डिमांड ग्रेटर देन सप्लाई होगी तो आपको एक डमी रो ऐड करनी पड़ेगी ताकि डिमांड और सप्लाई इक्वल हो जाएं, और अगर आपकी डिमांड लेस देन सप्लाई होगी तो आपको एक डमी कॉलम इंट्रोड्यूस करवाना पड़ेगा ताकि आपकी डिमांड और सप्लाई सेम हो जाए। तो आज के इस लेक्चर में हमने Transportation_Models के बारे में पढ़ा, उनको हमने टेब्यूलेट किया, उनको हमने Linear Programming की फॉर्म में लिखा और फिर हमने उसको फॉर्मुलेट किया, यानी कि अभी हमने इसको सिर्फ तैयार किया है। आगे अब हमने इसको, इस पे काम करना है, इस मॉडल के ऊपर फीजिबल सोल्यूशन निकालने के लिए, वो इंशाअल्लाह ताला हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। अल्लाह हाफिज़।